bihar सरकार का को कोई संसाधन नहीं है, जो संसाधन है वो अपने चहेतों के जेब में जा रहा है। bihar के जनता को फिर निराशा ही हाथ लगेगी। हम लोग तो छिहत्तर परसेंट पैसा देते हैं, पिछले बार भी एक लाख इक्यानवे हजार करोड़ रुपया दिए हैं, अपने से इकतालीस हजार करोड़ जुटा पाए हैं। केंद्र नहीं देते चलेंगे एको दिन। Vidhansabha में तेरह करोड़ जनता के हित के लिए जो भी करना होगा लोकतांत्रिक तरीके से भारतीय जनता पार्टी करेगी।
आज bihar vidhan sabha में bihar के लिए बजट पेश होना है। हमारे साथ बातचीत के लिए भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं हरिभूषण ठाकुर बचौल, उनसे बात करते हैं कि आज बजट पेश होना है, क्या उम्मीद है?
ये कटोरा का बजट है, केंद्र सरकार के आश्रय बजट बनाया गया है। bihar सरकार का को कोई संसाधन नहीं है, जो संसाधन है वो अपने चहेतों के जेब में जा रहा है। bihar के जनता को फिर निराशा ही हाथ लगेगी।
क्या कुछ उम्मीदें हैं? कहा जा रहा है कि केंद्र से भी ये लोग ठके गए हैं। हम लोग
हम लोग तो छिहत्तर परसेंट पैसा देते हैं, पिछले बार भी एक लाख इक्यानवे हजार करोड़ रुपया दिए हैं, अपने से इकतालीस हजार करोड़ जुटा पाए हैं। केंद्र नहीं देते चलेंगे एको दिन।
क्या मामला रहेगा इस बार Vidhansabha में आप लोग का?
Vidhansabha में तेरह करोड़ जनता के हित के लिए जो भी करना होगा लोकतांत्रिक तरीके से भारतीय जनता पार्टी करेगी।
अच्छा, लालू प्रसाद यादव पर एक बार फिर से सम्मन जारी किया गया है, नौकरी देने के मामले में उन्होंने जमीन लिखवाया इस मामले को लेकर।
तो ललन बाबू से पूछिएगा ना, ललन बाबू के दरखास्त पर ही तो तथ्य है कि नौकरी दिए हैं और जमीन लिए हैं। न्याय अपना काम करेगा। न्याय का चक्की चलता है स्लो, लेकिन पिसता बड़ी बारीक है।
लेकिन क्या कहिएगा, लेकिन आप लोग पर आरोप लगा रहे हैं कि चुनाव इसलिए आया है, इसीलिए इस तरीके से कर रहे हैं।
और देवगौड़ा गुजराल के समय में जो हुआ था, और पिटीशन करता के ललने बाबू ने है, और ललन बाबू के साथ गलभैया डाले हुए हैं। तो आरोप लगाने के लिए तो कोई लगाएगा, जैसी करनी वैसी भरनी।
चलिए, तो हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के विधायक हरिभूषण ठाकुर बचौल थे। लालू प्रसाद यादव पर जो है वो सम्मन जारी किया गया है सीबीआई कोर्ट की तरफ से और 15 तारीख को पेश होने के लिए भी कहा गया है। और bihar vidhan sabha में आज बजट पेश होना है और इस बजट को लेकर काफ़ी आशा है bihar वासियों को, और क्योंकि ये आम बजट होगा और ऐसे में तमाम भारतीय जनता पार्टी के लोगों को कहना है कि हम लोगों को कोई उम्मीद नहीं है, बजट जो आएगा वो निराशाजनक ही रहेगा, 13 करोड़ जनता को ठगने का काम किया जाएगा। अब देखना होगा कि जब आज बजट पेश होता है तो इस बजट में क्या कुछ विशेष होता है bihar वासियों के लिए और क्या कुछ सही निकल कर सामने आता है। लेकिन जो आरोप लालू प्रसाद यादव के ऊपर ज़मीन लिखवाने का है, नौकरी देने के मामले में उन्होंने ज़मीन लिखवाया है, तो भारतीय जनता पार्टी के विधायक का कहना है कि पटिशन देने वाले ललन सिंह हैं, जिनके साथ आज लालू प्रसाद यादव गलबहियाँ किए हुए हैं। अब देखना है कि आगे क्या कुछ होता है। News4Nation के साथ नमस्कार।